जिन लोगों का जन्म दिन पांच मार्च को है, उन्हें हम सब की तरफ से जन्म दिन की हारदिक्षुप कामनाएं आने वाले वर्ष में धन की स्थिती आपके लिए उत्तम रहेगी करियर की समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा स्वास्थ में आपके छोटी मोटी समस्याएं रह सकती हैं इस साल आपका बड़ा महत्वपूल्ड चेंज ओफ प्लेस यानी स्थान परिवर्तन हो सकता है क्या करेंगे पूरे साल भर भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका वर्ष बहुत बेहतर होगा बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि महिलाओं को शिवलिंग को इस पर्ष नहीं करना चाहिए ऐसा करना उचित नहीं है देखिए शिवलिंग शिव और शक्ती का निराकार स्वरूप है शिव और शक्ती समस्त स्रिष्टी के माता और पिता है इसलिए किसी को भी शिवलिंग की पूजा करने से या स्पर्ष करने से मना नहीं किया जा सकता कोई भी इस्त्री शिवलिंग का स्पर्ष कर सकती है भगवान शिव का पूजन अर्चन कर सकती है इसमें किसी तरह की मना ही नहीं है अगर आप अपनी मेमरी को या दाश्ट को बहुत अच्छा बनाना चाहते हों तो क्या करेंगे रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल चड़ाईए सुबह ब्रश करने के बाद तुलसी के दो पत्तों का सेवन करिए और भोजन करते समय अपना चेहरा उत्तर दिशा की तरफ नौर्थ डिरेक्शन की तरफ रखियेगा अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आपकी याददाश्ट बहतर होगी आपका ब्रेन शार्प होगा अपने काम करने की मेज को हमेशा साप सुथरा और व्यवस्थित बनाए रखे अगर आपकी मेज पर चीजें बिखरी रहेंगी आपकी मेज गंदी रहेंगी तो काम का बोज बढ़ेगा और गलतियां भी होगी इसलिए अपने काम करने की मेज को डिस्क को बिलकुल आप साप सुथरा रखें आपके लिए बहुत बेहतर होगा एस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउन्लोड कीजिए एस्टो तक आप और चिटकी में जुड़िये इंडिया के बेस्ट एस्ट एस्टॉलोजर से